दोस्तों नमस्ते, चैनल में आप सबका स्वागत है। मेरा चैनल स्नेहांशु astrology में आज फिर से हम लोग आए हैं, एक वीडियो बनाया है। ये वीडियो स्पेशली दिवाली के लिए बना रहा हूँ क्योंकि दिवाली आ गई है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बारह तारीख को दिवाली है और आज नौ तारीख है। तो जो दिवाली आई है तो उसके लिए सोच रहा था जी कि अब बिज़ी चल रहा हूँ थोड़ा सा, तो सोचे कि क्या ही करूँ, लेकिन फिर सोचे कि आज फ्री था तो सोचे कि एक कुछ कुछ तो करता हूँ। तो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग का जो तीस अक्टूबर तक का तो वैसे सिलेक्शन हो गया था, लेकिन सोचे कि आज थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देते हैं इसको। तो पंद्रह नवंबर तक जिन जिन की कुंडली आई है फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग पे, उनकी तो रीडिंग पंद्रह नवंबर के बाद होगी, ठीक है। तो अब कोशिश करूँगा जितनी जल्दी हो सके, बट ये महीना थोड़ा बिजी चल रहा है क्योंकि फेस्टिवल सीज़न चल रहा है, दिवाली चल रही है, और आप सभी को दिवाली की शुभकामनाएं और अच्छे से मनाइए, हेल्दी रहिए। दुर्गा पूजा जिन्होंने मनाई हमारे तरह और जिनकी दुर्गा पूजा उतनी अच्छी नहीं मन पाई तो वो दिवाली में अपना कसर पूरा कर लें। हम बंगालियों को स्पेशली, जो आप लोग बंगालीज हैं उन लोगों को स्पेशली दुर्गा दिवाली के साथ साथ माँ काली, जो दिवाली अब दुर्गा पूजा मना चुके हैं तो अब माँ काली की भी अब भक्ति में जाना पड़ेगा क्योंकि दिवाली आ गई है तो आ, काली पूजा है हमारी। तो आप सबको काली पूजा अच्छे से अटेंड करिएगा अपने लोकल एरियाज़ में जहाँ पे भी आप लोगों की पूजा होती है। दिवाली की रात अच्छे से सेलिब्रेट करिएगा, माँ काली की पूजा अच्छे से करिएगा। जिन जिन की प्रॉब्लम्स चल रही हैं लाइफ में तो उपाय माँ से मांगिएगा जी की कोशिश करिएगा जी की माँ काली की जो पूजा है उसे अटेंड करें आप लोग, और आप लोगों की प्रॉब्लम्स वहाँ पे माँ के साथ शेयर करें, because ये टाइम बहुत एक इंपॉर्टेंट पीरियड हो जाता है लाइफ का, तो हर साल ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो कोशिश करिएगा दिवाली के दिन रात अगर हो सके आप लोग भी, अगर आप माँ काली पे विश्वास रखते हैं तो करिएगा। साइमल्टेनियसली आप सबको ये बोलूँगा जी कि साल का ये आखिरी त्यौहार है, इसके बाद न्यू ईयर आएगा और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साल ख़त्म हो गया है। तो अच्छे से इस साल को अगर आप बाकी दिन अच्छे से काटें और त्यौहार का मौसम ये दिवाली अच्छे से काटे। बहरहाल चलिए आगे एक्सटेंड कर देता हूँ, आगे ज़्यादा नहीं बातों को खींचता हूँ। हाँ, जिनकी free reading करनी है पंद्रह नवंबर के बाद free reading होगी। आज कुछ कुंडलियों की free reading हो रही है, जो रिपीटेड कुंडलीज हैं उनकी रीडिंग हो रही है। तीस अक्टूबर तक जिन्होंने रिपीटेड भेजा तो उनकी रीडिंग हो रही है। अगर आप भी अपनी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाना चाहते हैं तो प्लीज़ आप अपने डिटेल्स प्रोवाइड कर दीजिए व्हाट्सएप पे, जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और उस पर आप लोग अपने डिटेल्स दे दीजिए। अगर कुंडली सिलेक्ट होती है, अगर कुंडली सिलेक्ट होती है तो आप लोगों की भी कुंडली की रीडिंग हो जाएगी, दो सवालों के जवाब मिल जाएंगे। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पर्सनल रीडिंग अगर आपको करानी है तो आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, सेम नंबर है। आप पर्सनल रीडिंग के लिए चार्जेस आप लोगों को बता दिए जाएंगे, वैसे ज़्यादा नहीं है लेकिन जो भी है वो आपको बता दिए जाएंगे। तो पर्सनल रीडिंग अगर आप करवाना चाहते हैं वो चार्जेबल होगा। बहरहाल अगर आप फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग अगर आप लोगों को पसंद है, मेरे वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो उसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और कमेंट करिए, ठीक है। तो आज शुरू कर देते हैं कुंडली रीडिंग फिर से। दिवाली का मौसम है तो मैंने सोचा कि दो कुछ कुंडलियाँ रीडिंग कर देता हूँ। तो आप लोगों के लिए पहली कुंडली है, तो ये मल्टीपल कुंडलीज होंगी इसमें, जो रिपीटेड लोग रिपीटेड जिन्होंने भेजा उसके लिए रीडिंग है। तो सबसे पहले जो रीडिंग हम करने वाले हैं वो हार्दिक का है। हार्दिक जी की कुंडली है। हार्दिक जी के दो सवाल थे कि इनकी फिजिकल हेल्थ थोड़ी वीक है और क्या इनकी फिजिकल डेवलपमेंट या हेल्थ में थोड़ी बेटर सिचुएशन हो पाएगी, और दूसरा वेल्थ रिलेटेड था। हार्दिक जी, आपकी जो कुंडली है वो वर्गो लगन की है और मरकरी इसका ओनर बनता है। अगर आपका देखा जाए तो वर्गो नगर मतलब छः, आपकी जो, आपका जो लगन है वो छः नंबर का है और इसका ओनर मरकरी है, बुध है इसका ओनर, जो कि बारहवें स्थान में जाके बैठा है जहाँ पाँच नंबर लिखा है, मतलब ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठा है जहाँ पे फाइव नंबर लिखा हुआ है, जो सूर्य का घर है। यहाँ पे मरकरी जो है बीमारियों को लेके और दूसरी चीज़ों को लेके हॉस्पिटलाइजेशन को डिनोट करता है ट्वेल्थ हाउस। और सूर्य यहाँ पे मरकरी का वैसे फ्रेंडली सिचुएशन में है, तत्कालिक मित्रता भी है, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं मरकरी पावरफुल नहीं है क्योंकि बारहवें घर का मरकरी ज़्यादा अच्छा होगा नहीं। हालांकि यहाँ पे एक चीज़ बोलूँगा जी कि अगर बर्थ प्लेस से दूर रहेंगे तो शायद थोड़ा इंप्रूवमेंट दिखे आपको अपनी लाइफ में। अब बात ही कर लेते हैं जी कि दूसरी जो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स है उसका रीज़न शायद कहीं ना कहीं शनि और मंगल है। मंगल छठे घर में बैठा है, शनि के घर में बैठा हुआ है, इलेवेंथ हाउस इलेवन नंबर जहाँ लिखा है वहाँ मंगल बैठा हुआ है और मंगल अष्टम और तीसरे घर, तीस, तीसरे घर का मालिक होके छठे घर में बैठा है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो मंगल छठे घर का काफ़ी पावरफुल होता है, लेकिन दिक्कत यहाँ पे मंगल ये कर रहा है कि हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स देगा ही देगा। साइमल्टेनियसली एक और चीज़ है, अगर आप किसी डिस्प्यूट में या किसी फाइट में कभी फ्यूचर में पड़ते हैं उससे आप ज़रूर विन आउट कर सकते हैं, लेकिन हेल्थ में रिलेटेड प्रॉब्लम्स यहाँ शनि के घर में मंगल अच्छा नहीं देता है क्योंकि शनि के घर में मंगल अपने आप को पॉजिटिव नहीं मानता है। शनि की भी दसवीं दृष्टि पड़ रही है और बुध के लगन में दसवें घर में बैठा, हालांकि शनि यहाँ पॉजिटिव है लेकिन बुध के घर में बैठा हुआ है, इस कारणवश थोड़ी सी दिक्कतें यहाँ से भी दिखती है। और केतु तीसरे घर में बैठा हुआ है आपके अष्टम घर, आठवां नंबर लिखा है मंगल के घर में, जो कि थोड़ा सा उल्टा है। अगर यहाँ पे राहु होता तो शायद और अच्छा रहता, लेकिन यहाँ पे केतु है तो आपको कहीं ना कहीं मेहनत करके और अकेले मेहनत करके ही आपको आपको फल मिलने के चांसेस बनते हैं। तो आपकी हेल्थ को रिलेटेड मैं ये बोलूँगा, अभी शुक्र की महादशा चल रही है आपकी। शुक्र की महादशा आपके लिए पॉजिटिव रहेगी क्योंकि शुक्र यहाँ पे आपका भाग्येश और धनेश होके आपके ग्यारहवें घर में आयुष के घर में बैठा है और आय के घर में आपके तीन प्लेनेट बैठे हुए हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो कहीं ना कहीं हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम तो यहाँ जरूर दिखाता है शुक्र, लेकिन ज़्यादा नहीं दिखाता, माइन्यूट हेल्थ प्रॉब्लम दिखाता है, लेकिन इसकी महादशा चल रही है, अंतरदशाओं में फ़र्क आता रहता है। तो महादशा अगर शुक्र की चल रही है और उसके अंदर अभी अगर आप देखें तो मंगल की ही अंतरदशा चल रही है, तो इस वक्त मैं आपको बोलूँगा आपको थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा। दो हज़ार चौबीस तक आपको सावधान रहना पड़ेगा। सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपकी अंतर्दशा शायद बुध की मंगल की चल रही है, तो इस कारणवश आपको सावधान रहना पड़ेगा। आपको अपने हेल्थ को लेकर मेहनत करनी पड़ेगी। आप मेहनत करेंगे तो ज़रूर आपको बेनिफिट मिलेंगे। केतु यहाँ पे तीसरे घर में बैठ कर आपको दिखाता है जी कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी अपने हेल्थ को लेके, और आपके अपने हेल्थ को डेवलप करने के लिए आपको कहीं ना कहीं अपने अच्छे से आपके अपने ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप ध्यान देंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पे कहीं ना कहीं केतु आइसोलेशन दिखाता है, तो आप अपने आप को थोड़ा सा इस चीज़ को लेके कंसंट्रेट करिए, लेकिन इसको नेगेटिव वे में मत लीजिए, इसको लेके ज़्यादा अपने आप को अपने आप को नेगेटिव मत करिए। जी कि हेल्थ अगर नहीं भी कहीं पे प्रॉब्लम है तो ठीक है, अगर कहीं पे प्रॉब्लम है तो वो आपकी लाइफ का पार्ट है, उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करिए, लेकिन उसको लेके नेगेटिव मत होइए, उसको लेके ज़्यादा परेशान मत होइए। जैसे हैं वैसा जितना हो सके उसको मैनेज करने की कोशिश करिए। आप बात कर लेते हैं पैसे को लेके। शुक्र की महादशा चल रही है आपकी, इस वक्त आपके पास सडन गेन और कहीं भी डिस्प्यूट, अभी मंगल की अंतर्दशा चल रही है चौबीस तक, कहीं से भी आपको कोई लीगल बैटल हो या कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम हो तो वहाँ से आपको बेनिफिट आपके अपने एनिमीज के भी ऊपर आपको विन होने के चांसेस मिलते हैं। भाग्य का मालिक और धनेश का मालिक होके, कुटुंब का मालिक होके शुक्र ग्यारहवें स्थान में बैठा है। इस वक्त आपकी धन, इस वक्त मतलब जब तक शुक्र की महादशा चलेगी आपके पास धन की कोई कमी नहीं होगी। यहाँ पे आपको कुछ उपाय करने चाहिए, आपको बुध का उपाय करना चाहिए, ग्रीन कुछ चीज़ों को डोनेट करिए, मंगल का उपाय करिए, हो सके ब्लड डोनेट करिए। मंगल को अगर ब्लड डोनेट नहीं कर पाते तो लाल चीज़ का डोनेट करिए, लाल कपड़ा, लाल कोई भी प्रोडक्ट होता है, रेड प्रोडक्ट कुछ भी होता है उसका डोनेट करिए। शनि के लिए मंगलवार को, शनि को शनिवार को और मंगलवार को तेल का डोनेट करिए, अगर तेल का भी डोनेट करते हैं तो भी अच्छा है। और यहाँ पे इंपॉर्टेंटली बोलूँगा कि राहु नवम घर में बैठा हुआ है तो केतु की, राहु केतु के उपाय ज़रूर करिए, क्योंकि यहाँ पे डॉग फिट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। मंत्रों का जाप करिए, हाँ भोलेनाथ का जाप करिए, क्योंकि मून शुक्र जो बैठा है वो ग्यारहवें घर में बैठा है, मून के घर में बैठा है। <coughs> मून माफ़ कीजिएगा, मून शुक्र का मित्र नहीं है, लेकिन ग्यारहवें घर में बैठा हुआ है और मून यहाँ पे खुद भी बैठे हुए हैं और जुपिटर भी बैठे हुए हैं और सन भी बैठे हैं। यहाँ पे जुपिटर बहुत पावरफुल होकर बैठे हुए हैं, तो आपको आपके पार्टनर से, पार्टनरशिप से और कहीं ना कहीं दिखाता है जी कि घर से काफ़ी मदद मिलता है, मदर से, मदर के साइड से सपोर्ट ज़रूर मिलने के चांसेस हैं या कन्वीनियंस ज़रूर मिलेगा अगर मदर का सपोर्ट नहीं है तो। तो यहाँ पे आपको अच्छा बेनिफिट मिलने के चांसेस है, धन की कोई कमी आपको होगी नहीं अगर आप मेहनत करते रहे तो। बिना मेहनत किए भी अगर आप एजुकेशन लाइन में अगर जाते हैं या आप अपनी एजुकेशन को फोकस करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। एजुकेशन से आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलेगा और ये सब चीज़ें लॉन्ग टर्म होगी, क्योंकि शनि दसवें घर में बैठा हुआ है तो कर्मेश के घर में बैठा हुआ है, तो जो भी चीज़ें देगा स्लो देगा। तो इस चीज़ को ध्यान देके आप अपना काम करते रहिएगा। शुक्र की दशा आपकी अच्छी रहेगी। जैसे मैंने कहा जी भगवान शिव की पूजा करिए, क्योंकि चंद्रमा के घर में शुक्र बैठा है, चंद्रमा आयुष होके आयुष के मालिक है, इनकम के लॉर्ड है, तो यहाँ पे आपको शुक्र की आपको सॉरी मून की आपको पूजा करनी चाहिए, भोलेनाथ की आपको पूजा करनी चाहिए। कुत्तों को दूध पिलाइए तो आपका मून और शनि और मंगल सब कुछ ही ज़्यादा काफ़ी हद तक, राहु सॉरी मंगल नहीं, राहु और शनि आपके अच्छे हो जाएंगे, तो कुत्तों को दूध पिला सकते हैं। शुक्र की भी महादशा चले तो शुक्र को स्ट्रॉन्ग करना है तो माँ किसी भी गॉडेस की पूजा करिए, खासकर माँ दुर्गा की पूजा करिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। तो ये था हार्दिक जी आपका लाभ, आपका आपके रिगार्डिंग। आगे पढ़ते हैं, आगे आगे जो है वो डेजी जी का है। डेजी जी का, डेजी नाम, डेजी का है। डेजी एक स्टूडेंट है और इनकी मदर ने ये सवाल मुझसे पूछा है उनके बिहाफ से कि उनका कैसा रहेगा, कुंडली दिया है। तो डेजी जी आपके आपकी मदर का दो सवाल था आपके बिहाफ पे कि what will be the future and what will will she clear the NET exam. क्या आप नेट एग्ज़ाम क्लियर करेंगी और क्या आपका फ्यूचर कैसा रहेगा। आ, आ, आप जो जो मदर है डेजी जी को, उनको मैं ये बोलूँगा जी कि मैम ऐसा है what will the future, ये कुछ ज़्यादा इलाबोरेटिव क्वेश्चन हो जाता है। What will the future, future मैं ख़राब थोड़ा ना बोलूँगा, ऑब्वियसली अच्छा बोलूँगा, लेकिन आपको थोड़ा पर्टिकुलर सवाल पूछना चाहिए था, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ जी कि कितना हो सके उसका जवाब दूँ। पहले फ्यूचर का ही पूछ लेते हैं। देखिए ऐसा अभी केतु की महादशा चल रही है, 2027 तक चलेगी शायद, जी हाँ 26 तक चलेगी, 2026 तक चलेगी केतु की महादशा। ये अभी केतु आपके भाग्यस्थान, आपकी बेटी के भाग्यस्थान पर बैठा हुआ है, भाग्यस्थान पर बैठा है और मंगल के घर में बैठा हुआ है। हालांकि मंगल के, मंगल बारहवें स्थान में बैठा है और वो शनि के घर में बैठा हुआ है, ठीक है। अगर बर्थ प्लेस से दूर हैं तो ये भाग्य के लिए अच्छा रहेगा, बेनिफिट, बेनिफिशियल रहेगा, और अगर नहीं भी है तो भी ये बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि केतु कहीं ना कहीं लगन को देख रहा है और लगन इनके मित्र स्थान के है और केतु भी मंगल का मित्र है, एनिमी नहीं है। तो भाग्य स्थान में वैसे भी कोई प्लैनेट बैठ जाए तो बेनिफिट ही देता है, तो केतु यहाँ पे आपको बेनिफिट देगा, 26 तक अच्छा रहने के चांसेस हैं। अब बात करते हैं जी कि फ्यूचर कैसा रहेगा। देखिए 26 तक अच्छे रहने के चांस है, बहुत अच्छा पीरियड कैसा रहेगा ये मैं नहीं कह सकता कि, लेकिन आ, गुरु की अभी केतु के अंदर गुरु की अंतर्दशा चल रही है, तो आपका जो नेट नीट वाला सवाल है, मेहनत करेंगी तो बहुत अच्छा निकलेगा, क्योंकि पंचम स्थान में गुरु बैठा हुआ है और गुरु जो पंचम स्थान में बैठा हुआ है वो आ, उच्च का बैठा हुआ है, हाई पे बैठा है, ठीक है, ये बहुत ही अच्छा है। और ज्ञान के भाव में बैठा हुआ है, ज्ञान के भाव में चार प्लेनेट बैठे हुए हैं, गुरु, सन, वीनस और मून, ये चार प्लेनेट बैठे हुए हैं पंचम स्थान में, और चारों प्लेनेट काफ़ी अच्छा तो यहाँ पे डिनोट कर रहे हैं जी कि ज्ञान से, एजुकेशन से बहुत अच्छा कमा लेंगी। अब बात कर लेते हैं जी कि अभी क्या नीट का फ्यूचर कैसा होगा, उसको थोड़ा सा होल्ड पे कर देता हूँ, मैं एक्सप्लेन करता हूँ क्यों होल्ड पे कर रहा हूँ। आपका फ्यूचर कैसा रहेगा अभी जून के 2024 तक बेहतरीन नेट एग्ज़ाम क्लियर करना चाहेंगी आराम से, बेहतरीन, अगर कोशिश करेंगी तो बिल्कुल होगा, या ये अगर क्लियर नहीं भी हुआ तो आप फॉरेन में कहीं ना कहीं एजुकेशन लेने जा सकते हैं, बेहतरीन, कोई दिक्कत नहीं है। आपकी बेटी मांगलिक है, ठीक है, तो अभी तो अच्छा रहे, जून के 24 तक अच्छा है। उसके बाद आएंगे शनि केतु के अंदर, जो दोनों की बनती नहीं है, और छठे आठवें का रिलेशनशिप बना के चलेंगे। ये कहीं ना कहीं घर से, घर में कहीं ना कहीं कन्वीनियंस में डिफ़िकल्टी शो करता है या डिले शो कर रहा है। शनि चौथे घर में बैठा हुआ, मदर से थोड़ा सा कम्युनिकेशन गैप भी हो सकता है। अब बात कर लेते हैं इसके आगे, केतु की जब महादशा खत्म होगी तब शुक्र की 20 साल की महादशा लगेगी। शुक्र पंचम स्थान में बैठे, जो कि अच्छा है, शुक्र यहाँ पे पंचम स्थान में बैठ के अष्टम के मालिक होके और तीसरे घर के मालिक होके पंचम स्थान में बैठे हैं, मतलब थ्री हाउस थर्ड हाउस के मालिक ओनर होके और एट्थ हाउस के ओनर होके फिफ्थ हाउस में बैठे, एजुकेशन के हाउस में बैठे, स्पाउस के गर्लफ्रेंड रिलेशनशिप और सॉरी बॉयफ्रेंड रिलेशनशिप और एजुकेशन और बच्चों के घर में चाइल्ड बर्थ के रिलेटेड हाउस में बैठे हुए हैं, छोटे मोटे सट्टे और लक के हाउस में बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे एट्थ हाउस का मालिक होकर शुक्र अगर पांचवें स्थान में बैठा है तो यहाँ पे शुक्र कहीं ना कहीं डिनोट करता है कि आपकी बेटी कहीं ना कहीं डीप स्टडीज़ में जाएगी या डीप किसी चीज़ में स्टडी में जाने के चांसेस बनते हैं जो कि कहीं ना कहीं शुक्र रिलेटेड होंगे। अब शुक्र रिलेटेड कोई भी बिजनेस तो चार्म रिलेटेड होता है, चार्मिंग और पर्सनैलिटी थोड़ा चार्मिंग होता है और थोड़ा सा अच्छा मतलब ब्यूटी रिलेटेड होता है शुक्र, और कहीं ना कहीं शुक्र कहीं ना कहीं डिनोट करता है ग्लैमर को, ठीक है, और भी कई सारी चीज़ों को डिनोट करता है और नॉलेज को भी डिनोट करता है। तो यहाँ पे कोशिश ज़रूर हो सकता है जी कि अगर आप एजुकेशन में कहीं वेलफेयर एजुकेशन कोई भी एजुकेशन ले उसको ग्लैमर या उसको वेलफेयर करें, उसमें वेलफेयर में चलेगा। लेकिन यहाँ शुक्र सिखाएगा आपकी बेटी को, आप मेहनत करना कहीं ना कहीं सॉफ्टली सिखाएगा और कहीं ना कहीं हेल्थ से रिलेटेड कुछ ना कुछ ज़रूर इश्यूज़ या लाइफ में कोई ना कोई इश्यूज़ ज़रूर क्रिएट हो सकते हैं। हाँ, यहाँ पे एक चांस और हो सकता है जी कि उनका भाग आपकी बेटी कहीं ना कहीं यहाँ पे लव मैरिज के चांसेस बनते हैं और 2026 के बाद लव मैरिज के चांसेस बनते हैं जो 20 साल के लिए है, और कहीं ना कहीं वहाँ पे उनके एंसेस्ट्रल बेनिफिट ज़रूर मिलेंगे, पैसे वाले परिवार में शादी होने के चांसेस बनते हैं। मांगलिक हैं, ये सिखाएगा शुक्र। अब कैसा रहेगा फ्यूचर आप खुद ही समझ सकते हैं जी कि ये सिखाएगा का क्या मतलब हो सकता है। ये शुक्र प्यार से सिखाएगा लेकिन सिखाएगा ज़रूर। गुरु के एनिमी है और यहाँ कहीं ना कहीं अगर कहीं ना कहीं एरोगेंस रहा तो उनके लिए ये नुकसानदायक होगा, तो ये आपको चेक रखना है। ये इनका फ्यूचर रहेगा। नेट का एग्ज़ाम आराम से क्लियर हो सकता है अगर छब्बीस से छः जून से पहले पहले चौबीस दो हज़ार चौबीस के छः जून से पहले पहले अगर देने की कोशिश कर रही हैं तो नेट का एग्ज़ाम अच्छा रहेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आराम से क्लियर होगा। कॉम्पिटिटिव हाउस के जो दृष्टि है वो केतु की है और राहु बैठे हुए वहाँ पे, तीसरे घर का राहु बहुत पावरफुल होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। तीसरे घर पे भी राहु, मैंने बोला तीसरा घर का ओनर है, राहु तीसरे घर में बैठे हुए हैं और शुक्र तीसरे घर के ओनर है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे अपना ध्यान, उनको ध्यान रखना चाहिए अपने रिलेशनशिप के और अपने चीज़ों को लेके, लाइफ को लेके और एजुकेशन लेके। तो इसमें वैसे तो एजुकेशन के हाउस में बैठा शुक्र ख़राब नहीं बैठा, पंचम स्थान में कोई भी प्लैनेट ख़राब रिजल्ट नहीं देता और शुक्र पंचम स्थान में अच्छा ही रिजल्ट देने की कोशिश करेंगे, लेकिन कंबस्टेड है यहाँ पे शुक्र, तो ये एक अच्छा है जी कंबस्टेड है, लेकिन फिर आपको फिर भी ध्यान रखना चाहिए इस चीज़ को लेके, ठीक है। तो ये थी रीडिंग डेजी जी की। आ, कोशिश ये रखिएगा जी कि सोबर और जेन्युइन हार्ट के लोगों के साथ, जो जेन्युइन लोग होते हैं और सोबर जो होते हैं, उनके साथ दिक्कत भी आके नमस्ते करके चली जाती है, छूती नहीं है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ये डेजी जी का है। अब तीसरी कुंडली, आखिरी कुंडली है, इसकी रीडिंग कर लेते हैं। ये मोनिका जी की कुंडली है। मोनिका जी की जो कुंडली है इसमें उनके दो सवाल है कि लाइफ में प्रॉब्लम का क्या प्रॉब्लम्स बहुत है इनकी लाइफ में, ये कहते हैं बार बार प्रॉब्लम्स आ रहे हैं और उसके सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, और दूसरा है अपना घर कब बना सकती हैं ये। मोनिका जी आपकी महादशा गुरु की चल रही है, ठीक है, और गुरु की महादशा में आपका जो अंतर्दशा चल रही है मून की चल रही है। गुरु की महादशा 6 जून तक जून जून के महीने 2027 तक चलेगी और जून के महीने 2027 तक जो गुरु की महादशा चलेगी, अपने घर का पूछ रही हैं ये। तो अगर मैं यहाँ देखूँ इनकी प्रॉब्लम्स का बात करें तो मोनिका जी प्रॉब्लम्स क्यों हैं, उसके दो तीन कारण हैं। ये कारण मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको ठीक लगे तो ठीक है। देखिए, नवम भाव का में राहु और मून बैठे हैं, ठीक है। तो चौथे घर का मालिक, सात, चौथा नंबर मून का होता है, वो सातवें घर का मालिक है और नवम भाव में जाके बैठ गया, जो ये डिनोट करता है कि पति के भाग्य से आपको बेनिफिट मिलने चाहिए। लेकिन यहाँ पे सातवें घर में कहीं ना कहीं शनि बैठे हुए हैं। शनि आपके लगन के मालिक हैं और दूसरे घर के मालिक हैं। अगर लगन का मालिक सातवें घर में जाके बैठ गए तो कहीं ना कहीं ये फिर से डिनोट कर रहा है कि लव मैरिज हुआ है या पसंद की शादी हुई है और पति से आपका रिलेशनशिप यहाँ पे शनि अच्छा बनाने की कोशिश करेगा। अगर पति से रिलेशनशिप अच्छा नहीं करेगा तो यहाँ पे एनिमीज ज़रूर क्रिएट करेगा या एनिमीज़ नहीं क्रिएट करेगा, माफ़ कीजिएगा, दोनों में से एक चीज़ होगी। तो या तो पति के साथ रिलेशनशिप अच्छा नहीं होगा या तो एनिमीज़ होंगे या तो आपको प्रॉब्लम्स होंगे पार्टनरशिप में, बिजनेस में, कहीं ना कहीं। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं ये ज़रूर डिनोट करा, जितना मुझे समझ में आ रहा है आपके हस्बैंड के थ्रू या आपके पार्टनरशिप के थ्रू आपका घर या घर और आपके ऊपर आपके बेनिफिट्स होने चाहिए थे। आपका भाग्य सातवें घर का मालिक भाग्य में जाके बैठ गया और राहु के साथ बैठ गया। अब दिक्कत यहाँ पे यह है कि सातवें घर का मालिक भाग्य स्थान में ज़रूर जाके बैठ गया, लेकिन राहु के साथ जा, जाके बैठ गया। तो यहाँ कहीं ना कहीं सातवें घर से कहीं ना कहीं कोई ना कोई मन मुटाव या कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स दिखाता है और राहु कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको स्ट्रगल करवा रहा है और शनि भी स्ट्रगल करवा रहा है, क्योंकि शनि हमेशा चीज़ें डिले देता है और स्ट्रगल कराता है। और ये लगन भी कैप्रिकॉन लगन है, आपका लगन कैप्रिकॉन है। कैप्रिकॉन के लोगों को थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ता है। शनि यहाँ पर जजमेंटल होता है। अब ये जजमेंटल क्यों होता है, कैसे होता है, इसके इसको बोलूँगा तो डिटेल में होगा, लेकिन शॉर्ट में बोलूँ तो आपको ये बोल दूँ कि दूसरों को देख के जेलसी अगर होती है तो उसे छोड़ दीजिए। अगर कहीं पे भी दूसरों को कंपैरिजन आपके साथ किया जाता है उसे छोड़ दीजिए। अगर आप खुद को दूसरों के साथ कंपेयर किया जा कर, करती हैं तो उसे बिल्कुल छोड़ दीजिए। अगर कोई आपको किसी और के साथ कंपेयर करता है उसको भूल जाइए। इन सब चीज़ों को कंपेयर करना, जेलसी, रिवेंज और एंगर, इन तीन चीज़ों को बिल्कुल छोड़ दीजिए। अगर छोड़ सकती हैं तो अच्छा है। कोई आपका दुश्मन भी है उससे भी आप दोस्ती करके बनाने बनाने दोस्ती रखिए, मतलब दोस्ती ना से लेकिन नमस्ते करके चलिए, तो यहाँ पे शनि आपको अच्छा रिजल्ट देगा। और सबसे बड़ी दिक्कत की बात यहाँ पे ये हो रही है देखिए आपके छठे घर में आपके भाग्येश का मालिक है, नवम घर का मालिक जहाँ मून और राहु बैठे हुए हैं, मरकरी वो तीसरे घर छठे घर में जाके बैठ गए, तो कहीं ना कहीं आपका भाग्य सूर्य के साथ मरकरी जाके बैठ गया और सूर्य आठवें घर का मालिक और छठे घर में बैठा है। सूर्य को दोष नहीं लगता, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ दिखाता है कि आपके पति के एसेट्स कहीं ना कहीं बर्बाद हुए हैं या एक्सपेंसेस में खर्चे हो गए हैं, और यहाँ पे आपके पति को और आपको सूर्य नमस्कार करना बहुत ज़रूरी हो जाता है, सूर्य की पूजा करना आपको बहुत ज़रूरी होता है। और आप कुछ भी करें, आपको मैं एक सिंपल सॉल्यूशन देता हूँ। आपके पति के खाना बनाने का, खाना बनाना कैसा होगा मुझे लगता नहीं है, अगर वो खाना बनाना जानते हैं, मुझे तो नहीं लगता अच्छा बनाते हैं, अगर वो बनाते भी हैं तो शायद बनाते ही ना हो, लेकिन अगर वो बनाते हैं और अच्छा बनाते हैं, हालांकि वो अच्छा नहीं बनाते होंगे, अगर बना लेते हैं तो उनके हाथ से जो खाना बनता है, अपने चूल्हे पे जो खाना बनता है, जो फायर में बन रहा है, उसको उन उनसे खाना बनवाइए और उसको जाके लोगों को डोनेट करवाइए, और आप भी खाना बनाइए और अपने हाथ से खाना बना के लोगों को डोनेट करिए, उससे आपको थोड़ी राहत मिलेगी। सूर्य नमस्कार करिए। दूसरा, बुध छठे घर में बैठा है, अपने ही घर में बैठा है, स्वराशि में बैठा है, तो अपने घर में बैठ के बुध यहाँ कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि डिस्प्यूट ज़रूर है, लेकिन वहाँ से आप निकल के बाहर आ जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन डिस्प्यूट ज़रूर क्रिएट होंगे यहाँ पे। तो आपको बुध का सॉल्यूशन करना है, आपको सूर्य का सॉल्यूशन करना है, आपको शनि के सॉल्यूशन करना है, ठीक है। अगर आप ये तीन चीज़ें चार चीज़ें कर लेते हैं, हाँ, और मंगल आपका चौथे स्थान में बैठा है, शुक्र के साथ बैठा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको मंगल की भी, मंगल अच्छा बैठा हुआ है लेकिन शुक्र के साथ बैठा हुआ है, तो शुक्र की गॉडेस दुर्गा या कोई भी फीमेल गॉडेस, लक्ष्मी और सरस्वती छोड़ के कोई भी फीमेल गॉडेस, काली, चंडी, दुर्गा, माँ दुर्गा, कोई भी, इसकी पूजा करिए। शुक्र की पूजा, शुक्र को आपको स्ट्रॉन्ग करना है। कुत्तों को फीड करिए, आपको अच्छा रहेगा, शनि आपका पावरफुल रहेगा, आपका पार्टनरशिप में कहीं ना कहीं अगर प्रॉब्लम होगी तो उसे सॉल्यूशन देगा। अब बात कर लेते हैं जी कि अभी क्या चल रहा है। अभी आपकी गुरु की महादशा चल रही है। गुरु की महादशा, गुरु पंचम स्थान में बैठा है और आपके सवाल ये थे जी कि गुरु, देखिए गुरु यहाँ बुरा नहीं बैठा, गुरु यहाँ पे बारहवें घर का मालिक होके और तीसरे घर का मालिक होकर पंचम स्थान में बैठा है। तो यहाँ अगर आपको डिनोट करता है तो आपको प्रॉब्लम इसलिए भी हो रहा है कि यहाँ पे पूरी कुंडली में एक साइन ज़रूर दिखा रहा है। ठीक है, अगर आपने बर्थ प्लेस से दूर कहीं, जैसे सूर्य भी अष्टम होकर छठे में बैठे हैं और भाग्य स्थान में मून बैठा हुआ है, तो अगर आपने बर्थ प्लेस से आप दूर नहीं है, अगर आप अपनी बर्थ प्लेस में है या इंडिया से दूर जाने का नहीं सोच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम हो गई। तो आपको कोशिश ये करनी चाहिए जी कि अपने बर्थ प्लेस से या अपने हस्बैंड के अपने हस्बैंड को हेल्प करके या अपने पार्टनर को हेल्प करके कोशिश करिए कि अपने बर्थ प्लेस से दूर जाने का कोशिश करिए, तो आपको अच्छा रहेगा। या अपने बच्चे को लेके भी आप दूर जाने का सोच सकती हैं, वो भी अच्छा रहेगा बच्चे की हेल्प से या बच्चे को लेके। तो गुरु पंचम स्थान में बैठा है, बच्चे के घर में बैठा हुआ है, तो अगर आप बच्चे के नाम पे कोई घर लेना चाहेंगे तो 2027 तक लेने के चांसेस हैं। हालांकि मुझे ये दिखता है जी कि शनि के महादशा में आपके घर बनने के ज़्यादा अच्छे चांसेस बन जाते हैं, क्योंकि शनि यहाँ पे कुटुंब के मालिक हैं, कहीं ना कहीं एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी या कुछ ना कुछ बेनिफिट देने की बात करते हैं Shani after twenty seven twenty two thousand twenty seven.
बट अगर उससे पहले भी अगर आप कोशिश करें तो अभी चांसेस हैं, क्योंकि मून आपके भाग्य के स्थान में बैठा हुआ है और पति के थ्रू आप अगर चाहें तो आपको ज़रूर अपने बर्थ प्लेस से दूर कहीं ना कहीं कोई ना कोई घर बनाने के चांसेस बनते हैं। इसके बाद मंगल की महादशा अंतर्दशा लगेगी गुरु के अंदर, और गुरु के अंदर जो मंगल की अंतर्दशा लगेगी वो 2025 तक रहेगी जनवरी के महीने, और लगेगी फरवरी के महीने 2024 तक। तो ये जो आठ से नौ महीने के, दस महीने के आस, ग्यारह महीने के आसपास का जो टाइम है, इस टाइम इस टाइम पे, और उसके बाद राहु की लगी, तो इस टाइम पीरियड में आप ज़रूर कोशिश करिए। अगर आपको चाहिए मंगल की जो महादशा लगेगी, माफ़ कीजिएगा अंतर्दशा लगेगी गुरु के अंदर, उस टाइम पर आप ज़रूर कोशिश करिए। अगर आप कोशिश करेंगे तो ज़रूर आपको बेनिफिट मिलने के चांसेस हैं। यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको घर बनाने के चांसेस बन, बना देगा मंगल, क्योंकि आयुष का मालिक भी है और चौथे घर का मालिक भी है, कहीं ना कहीं मंगल ज़रूर सपोर्ट करेगा। लेकिन यहाँ पे आपको मंगल के उपाय करने चाहिए, क्योंकि शुक्र के साथ बैठे हैं तो शुक्र को यहाँ पे कहीं ना कहीं मन, अगर शुक्र देखा जाए तो कर्मेश और भाग्येश का, छोटे भाग्य का मालिक और बारहवें स्थान में बैठा हो, बारहवें होकर बैठा है तो कहीं ना कहीं बेटे के साथ कम्युनिकेशन या बच्चों के साथ कम्युनिकेशन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम दिखाता है, या बच्चों के साथ रिलेशनशिप में प्रॉब्लम दिखाता है, इसलिए भी कहीं ना कहीं आपका मन हो सकता है कहीं ख़राब हो, तो उसको ज़रूर अगर है तो उसको ठीक कर लीजिएगा। तो उपाय मैं बता दिया है मैं अभी के लिए, अगर आप चाहें तो वो शुक्र के उपाय, शुक्र के उपाय करिए, गॉडेस की पूजा करिए, सूर्य के उपाय करिए, बुध का उपाय करिए और शनि का उपाय करिए, राहु का उपाय करिए, इस, इससे आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा और अच्छा रहेगा। अगर गुरु का महादशा उतना बुरा नहीं होता, लेकिन बर्थ प्लेस से दूर, अगर बर्थ प्लेस में रहेंगे तो कहीं ना कहीं एक्सपेंसेस और कहीं ना कहीं हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम, बेटे के हेल्थ को रिलेटेड प्रॉब्लम या अपने हेल्थ को रिलेटेड प्रॉब्लम या कहीं ना कहीं कोई भी हेल्थ रिलेटेड फैमिली में प्रॉब्लम ज़रूर रहेगी, तो उससे आपको बचना चाहिए। तो ये था मेरी रीडिंग। उम्मीद करता हूँ आप सबको दिवाली के टाइम पे जो मेरा एक्स्ट्रा रीडिंग था वो आप लोगों को पसंद आया हो, और अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक और शेयर करिए। Thank you so much.